राधे गुरुजी।
मैया बैठो, मेरी माँ काहे खड़ी हो जाती हो?
गुरुजी मेरा प्रश्न है, क्या भगवान नहीं है सृष्टि में?
भगवान नहीं होते तो संसार चलता कैसे?
तो फिर भगवान को मेरा तकलीफ क्यों नहीं दिखता है?
वाह, पूरे संसार।
ब्रह्म कुमारी वाली यही कहती है कि तुम इतना पूजा पाठ करती हो तो भगवान को तुम्हारा तकलीफ क्यों नहीं दिखता? पूरा दुनिया तुम्हारे साथ क्या क्या कर देता, भगवान क्यों नहीं तुमको बचाए?
राधे राधे, जय श्री कृष्णा महाराज जी के प्यारे भक्तों, आप सभी का स्वागत है फिर से एक नए लाइव प्रश्नोत्तरी के साथ। दोस्तों आज के वीडियो काफी ही सुंदर होने वाला है, तो वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। दोस्तों आज के लाइव प्रश्नोत्तरी के दौरान एक महिला ने भारी पंडाल में पूज्य गुरुजी महाराज से कहा कि भगवान नहीं होते हैं, अगर भगवान होते तो मेरा तकलीफ भगवान को क्यों नहीं दिखता है, और मेरे हस्बैंड और सास ससुर मुंह में मांस मछली जबरदस्ती खिलाते हैं और मुझे बहुत महकता है। मेरे सास ससुर मरे हुए लोग के पूजा करते भगवान के पूजा करने से मना करते हैं। दोस्तों पूज्य गुरुजी महाराज ने उसे महिला को कैसे समझाया जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो के एक लाइक कर दे, साथ ही शेयर जरूर कर दे और हमारे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। फेसबुक पेज पर नए हैं तो फेसबुक पेज को फॉलो जरूर कर ले ऐसा ही लाइव प्रश्नोत्तरी देखने के लिए। तो दोस्तों बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो भगवान अब केवल
भगवान नहीं होते हैं। सब मिलके, सब मिलके हमको मुस्लिम से करा दिया, ब्रह्म कुमारी वाला सब मेरा पूरा देह खराब कर दिया, मेरे मुंह में मीट मछली महकाता है, हम नहीं खाते तो।
क्या करा?
ये वैष्णव तिलक का ना बिहार झारखंड में कहीं वैल्यू नहीं है, सब घृणा करता पूरा बिहार झारखंड।
हाँ।
ये वैष्णव तिलक वाले से और कंठी पहनने वाले से कोई हमको जीने नहीं दिया।
हम्म।
हम भी बिहार से आए हैं, बच्चा को लेके आए हैं घर छोड़ के।
हाँ।
मेरी सास, मेरी सौतेली सास, मेरा सौतेला देवर, मेरी सौतेली दियादनी, मेरा पति सब ब्रह्म कुमारी से जुड़ा हुआ है।
तो क्या कराते हैं उन लोग?
वो लोग कहते हैं भगवान नहीं होते, वो लोग मरे हुए का पूजा करते हैं।
वो लोग मरे हुए की पूजा करते हैं।
हाँ, वो लोग मरे हुए का पूजा करते हैं। मैं पूजा करती हूँ, एकादशी करती हूँ, तो लोग मेरा क्या क्या गिंजन नहीं करते हैं, हमको मारते पीटते हैं। एक टाइम हम खाना नहीं चैन से खाते हैं,
ऐसा क्यों करते हैं उन लोग?
क्योंकि वो लोग कहते हैं पूजा नहीं करने, भगवान नहीं है।
तो फिर वो किसकी पूजा करते हैं?
वो लोग मरे हुए का पूजा करते हैं।
मरा हुआ कौन?
मरा हुआ अपना पुरखों का, दादा परदादा दादी अम्मा, उन लोग का पूजा करती है मरे हुए का।
हम्म।
और लोग डेली मीट मछली खाती है, पूरा घर महकता है, बदबू करता है, और उससे भी मन नहीं भरता है वो लोग को। मेरे मुंह में महकाती है, मेरा देह खराब कर दी है, मेरे मुंह में महकाती है वो लोग।
हम्म। हम्म। चलो अब देखो, ऐसा है कि वो जो कर रहे हैं करने दो, आप तो सही राह पर हो।
नहीं गुरुजी, मैं घर छोड़ के आई हूँ अब। मैं चार, मेरा बच, मेरे पति ही करते हैं।
पति, पति कहाँ है आपके? तो पति को छोड़ के आ गई आप?
हाँ, आठ साल, मेरा सात साल का बच्चा हो गया, सात साल से मैं ये सब सह रही हूँ।
अच्छा ठीक है, आप मेरी बात सुनो, सुनो, सुनो।
अब मैं घर छोड़ के आई हूँ। सुनिए गुरुजी, मेरा न्याय कर दीजिए, हमको कहीं व्यवस्था कर दीजिए।
अरे भगवान, न्याय तो भगवान करेंगे। सुनो, पति को आप ले आती तो उनको भी आपकी तरह हम समझा देते।
नहीं, पति मेरे साथ नहीं है, पति ने शादी कर रखी है ऑलरेडी एक और, उनका एक और बीबी है, एक और बच्चा है।
तो आपने पुलिस कंप्लेंट नहीं की?
नहीं, मैं घर छोड़ के चली आई हूँ।
तो घर छोड़ के कहाँ जाओगे?
घर में तो कोई चैन से सांस भी नहीं लेने देता है।
तो कहाँ, चलो ठीक है,
चैन से सांस भी सांस भी लेती हो तो गंदा हवा जाता है, मेरे गले में दर्द है। दो बार डॉक्टर से दिखाया, डॉक्टर बोले कि तुम्हारे मुंह में कर देता है, तुमको कोई बीमारी नहीं है।
तो कहाँ जाओगी फिर ये बताओ, फिर कहाँ जाना है ये बताओ।
मेरे पैर में दर्द कर देगा, मेरे सर में दर्द कर देगा करके, कभी देह में दर्द करेगा, मुंह में गंदा महक आएगा, मीट मछली का, कभी, अ, टॉयलेट का बदबू, कुछ भी कर देती है वो लोग, जो जी में आता है कर देती है। इतना देह खराब किया हुआ है मेरा। जब मरने वाला उपाय किया था तो मार ही देती। कहती है वो लोग तुमको मारने वाला उपाय किए, भगवान नहीं मारते हैं, इंसान इंसान को मारता है, इंसान इंसान को पैदा करता है।
हम्म हम्म
तो जब मारने वाला उपाय किया था तो मार क्यों नहीं दी?
हम्म
कहती भगवान नहीं मारते हैं, हम चाहे तो तुमको मार देंगे अभी।
बताओ हम क्या सेवा करें आपकी, ये बताओ।
हम घर छोड़ के आए हैं, मेरा बच्चा को गुरुकुल में रख लीजिए। और हम यहाँ कहीं रूम देख रहे हैं, हमको भी कहीं, हम पढ़े लिखे हैं, घर वाले कोई है ही नहीं मेरे।
ठीक है, तो पहले घर वालों को, ठीक है आप कहीं भी रहो, तो घर वालों को सूचना करो, वो ढूंढ रहे होंगे आपको।
नहीं नहीं, घर वाले ने निकाल दिया, घर वाले कोई नहीं है मेरे, मेरा कोई नहीं है अब।
चलो चलो फिर अच्छा है, भगवान की शरण में रहो।
और इसको गुरुकुल में रख लीजिए, और मैं भी पढ़ी लिखी हूँ, मुझे भी कहीं वहाँ टीचर उचर का नौकरी लगवा दीजिए, मेरा व्यवस्था कर दीजिए गुरुजी, क्योंकि मेरा वहाँ सांस लेना भी मुश्किल है।
कोई बात नहीं, वृंदावन में बहुत सारे काम मिल जाएंगे आपको, आप रहना चाहें तो कहीं भी मिल जाए।
हाँ, हमको कहीं काम दिलवा दीजिए, अब मेरे बच्चा का गुरुकुल में रख लीजिए।
ठीक है, कार्यालय में बात कर लीजिए इस विषय में। चलिए बात करिए।
तो दोस्तों वीडियो यहाँ तक देखे होंगे तो समझ में आ ही गया होगा कि पूज्य गुरुदेव ने उसे महिला को समझाएं। दोस्तों आप लोग के पास किसी ही प्रकार का प्रश्न है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आने वाले अगले वीडियो में उसका जवाब दे सके। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को एक लाइक और शेयर जरूर कर दे, साथ हमारे फेसबुक पेज को फॉलो जरूर कर दे और कमेंट बॉक्स में राधे राधे लिखना ना भूले। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री कृष्ण।